जय श्री राम। तो आज की वीडियो में हम 2024 के सेट चार के numericals करेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन देखो, एक इलेक्ट्रॉन n बराबर दो से n बराबर चार कक्षा में अपनी स्थिति परिवर्तन करता है, रिडबर्ग नियतांक आर हो तो इसके संलग्न तरंग दैर्ध्य होती है। देखो फॉर्मूला है ये एक बटा लैम्डा बराबर आर, एक बटा एन वन स्क्वायर, एक बटा एन टू स्क्वायर। छोटे वाली जो वैल्यू है उसको एन वन कक्षा लेंगे, बड़े वाले को एन टू लेंगे, ठीक है। तो दो का स्क्वायर चार और चार का स्क्वायर सोलह, वैल्यू रख दी, एक बटा लैम्डा आ गया तीन आर बटा सोलह, तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ जाएगी, उसको उलट देंगे सोलह बटा तीन आर. आसान है, बस जो है ये इस फॉर्मूले में वैल्यूज़ रखनी है एन वन की एन टू की, और थोड़ा सोल्व करा इसको एलसीएम ले गए और फिर उलट दिया, लैम्डा बराबर आ गया सोलह बटा तीन आर. अगला क्वेश्चन देखिए, फोकस दूरी 20 सेंटीमीटर का एक अवतल दर्पण वस्तु के दुगनी माप का एक काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है, वस्तु व दर्पण के बीच की दूरी है। देखो वैसे तो हम इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, बट एक सिंपल सी बात है, अवतल दर्पण काल्पनिक प्रतिबिंब केवल तभी बनाता है जब वस्तु की जो दूरी है वो फोकस दूरी से कम हो। फोकस दूरी 20 है, उससे कम केवल एक ही ऑप्शन है 10 सेंटीमीटर, तो यही सही आंसर आएगा। वैसे हम दर्पण के आवर्धन का फॉर्मूला लिखेंगे, जहाँ पर आई है प्रतिबिंब की ऊंचाई, ओ है वस्तु की ऊंचाई, वी प्रतिबिंब की दूरी, यू वस्तु की दूरी। ये फॉर्मूला होता है दर्पण में आवर्धन का, और आई बराबर जो है वस्तु से डबल है इमेज, ठीक है, तो आई की वैल्यू टू ओ रख देंगे हम, ठीक है, तो ओ से ओ कैंसिल हो गए, वी जो है वो आ जाएगा माइनस का टू यू. फिर हम दर्पण का सूत्र लगाएंगे, एक बटा एफ बराबर एक बटा यू प्लस एक बटा वी, एक बटा एफ बराबर एक बटा यू और वी की वैल्यू रख देंगे माइनस के टू यू, ठीक है, एक बटा यू कट के ये हो जाएगा एक बटा टू यू, तो यहाँ से यू की वैल्यू आ जाएगी एफ बटा दो, ठीक है। अवतल दर्पण के लिए एफ माइनस बीस सेंटीमीटर, तो यू क्या आ जाएगा माइनस दस सेंटीमीटर। ओके, अगला क्वेश्चन क्या है कि एक समतल विद्युत चुंबकीय तरंग में जो दोलित चुंबकीय क्षेत्र का समीकरण दिया है और विद्युत क्षेत्र का पूछा है। देखो आयाम आयाम हमें को बदलना है, ठीक है। जैसे इसमें चुंबकीय क्षेत्र का आयाम है आठ गुणा दस की पावर माइनस छः, तो विद्युत क्षेत्र का आयाम क्या आ जाएगा, ई बराबर होता है बी गुणा सी, तो ये बी की वैल्यू आठ गुणा दस की पावर माइनस छः और सी क्या है प्रकाश की चाल होती है तीन गुणा दस की पावर आठ, तो ये दो बचेगा आठ तीन चौबीस, ये आ जाएगा चौबीस सौ, ठीक है, विद्युत क्षेत्र का आ जाएगा चौबीस सौ। तो यहाँ पे चौबीस सौ और कला समान रहेगी तो विद्युत क्षेत्र आ जाएगा चौबीस सौ साइन और सेम टू सेम सब कुछ सेम। ओके, अब अगला है ये है कि एक प्रकाश किरण निर्वात में म्यू अपवर्तनांक वाले माध्यम से गुजरती है, यदि आपतन कोण अपवर्तन कोण का दुगना हो तो आपतन कोण का मान बताओ। देखो हमें पता है स्नेल का नियम लगाएंगे इसमें, पहले हम साइन, अब साइन आई बटे साइन are बराबर म्यू, ठीक है। अब हमको क्या पूछा है, आपतन कोण पूछा है और कहा है कि आपतन कोण अपवर्तन कोण का दुगुना है। तो अपवर्तन कोण को हम साइन आई बटा टू लिख लेंगे। आर की वैल्यू क्या है, आई बटा टू है, आई बटा टू। अब ऊपर साइन आई को हम फॉर्मूला लगाएँगे आप एंगल का, उसको लिख सकते हैं हम two sine i upon two और cos i upon two. Tenth class में सीखा होगा ये फॉर्मूला आपने, ठीक है, आप एंगल्स में। और नीचे क्या है, नीचे साइन आई अपॉन टू है, तो इससे कैंसिल हो जाएगा बराबर म्यू। तो कोस आई बाई टू क्या हो गया, टू ये डिवाइड में चले जाएगा, म्यू बाई टू हो जाएगा, और आई बाई टू हो जाएगा cos inverse mu by two, ठीक है। इधर लिख लेते हैं हम, कोस आई बाई टू बराबर हो जाएगा म्यू बाई टू। ये टू डिवाइड में कहाँ से आया, ये वाला टू डिवाइड में चलेगा, ठीक है। और आई बाई टू बराबर हो जाएगा cos inverse mu by two. अब ये टू जाएगा मल्टीप्लाई में तो आई बराबर आ जाएगा टू कोस इनवर्स और म्यू बाई टू, ये आ जाएगा किस चीज़ का मान, आपतन कोण का मान। अगला क्वेश्चन है, दिए गए अनुनादी एलसीआर परिपथ में प्रवाहित धारा ज्ञात कीजिए। देखो अनुनादी परिपथ है, अनुनादी में एक्सएल और एक्ससी इन दोनों की वैल्यू क्या हो जाती है, बराबर हो जाती है, और इसकी प्रतिबाधा जेड जो है वो आर के बराबर हो जाती है। जेड बराबर क्या होता है, आर यानी सोम। धारा क्या हो जाएगी, धारा हो जाएगी वी अपॉन आर या वी अपॉन जेड, ठीक है, और 200 वोल्ट को सोम से भाग करेंगे, धारा आई बराबर आ जाएगी दो एम्पियर, ठीक है। फोकस ऑन दिस वर्ड, अनुनादी, ओके। अब अगला है, एक प्रोटॉन तथा एक अल्फा कण समान विभवांतर से त्वरित किया जाता है, यदि उनका वेग क्रमशः वीपी और वी अल्फा हो तो वीपी और वी अल्फा में संबंध लिखिए। देखिए अगर किसी कण का आवेश क्यू हो और उसको वी विभवांतर से हम त्वरित करें तो उसकी गतिज ऊर्जा क्या हो जाती है, क्यू वी हो जाती है, ओके। अब प्रोटॉन के केस में जो प्रोटॉन की गतिज ऊर्जा होगी वो हो जाएगी, तो वह प्रोटॉन का आवेश ई और विभवांतर उसको वी से त्वरित किया। अल्फा कण के केस में अल्फा कण पे दो प्रोटॉनों का आवेश होता है, अल्फा कण में दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन होते हैं, तो इसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी टू ई वी, ठीक है। अब गतिज ऊर्जा जो है वो बराबर होती है एक बटा दो एम और वी स्क्वायर के, ठीक है, इसकी वैल्यू ई वी है। और इधर जो है इसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी इसका द्रव्यमान और इसका वेग का स्क्वायर, ये टू ई वी है। लेकिन जो इसका अल्फा कण का जो द्रव्यमान है उसको हम लगभग प्रोटॉन के द्रव्यमान का चार गुना लिख सकते हैं, क्योंकि इसमें दो प्रोटॉन दो न्यूट्रॉन, न्यूट्रॉन का भी लगभग प्रोटॉन के बराबर ले लेंगे, तो ये हो जाएगा एक बटा दो गुणा चार मास ऑफ प्रोटॉन और वी अल्फा स्क्वायर बराबर टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ये दो से चार कट जाएगा, दो बचेगा, और ये दो से दो कट जाएगा, तो M P V alpha square बराबर इलेक्ट्रॉन जितना भी इसका आवेश है इंटू we. ठीक है, अब ये इसको इक्वेशन वन बोल देंगे। ये जो टू है इसको हम मल्टीप्लाई में इधर लेके जा सकते हैं। ठीक है, इस टू को यहाँ से यहाँ ले जाते हैं। ओके, इसको बोल देंगे इक्वेशन टू, और इक्वेशन वन को इक्वेशन टू से भाग करेंगे तो इधर तो एम पी और वी पी स्क्वायर और नीचे एम पी और वी अल्फा स्क्वायर, इधर टू ई वी और इधर खाली ई वी, तो इससे कैंसिल हो जाएगा, एम पी से एम पी कैंसिल हो जाएगा। रूट ले लेंगे हम, प्रोटॉन का वेग अपॉन इलेक्ट्रॉन का वेग, स्क्वायर रूट लेंगे, इधर रूट टू आ जाएगा। ठीक है, तो ये आ गया, ये इनका बीच में रिलेशन आ गया, V P upon V alpha equal to root two. अगला क्वेश्चन है कि हाइड्रोजन परमाणु की आयनन ऊर्जा तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, हीलियम परमाणु की आयनन ऊर्जा कितनी होगी। देखो आयनन ऊर्जा की वैल्यू होती है, आयनन ऊर्जा होती है तेरह पॉइंट छः और into Z square electron volt. ठीक है, अब हाइड्रोजन के केस में तो जेड बराबर वन होता है तो तेरह पॉइंट छः इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। हीलियम के केस में क्या है, जेड बराबर टू होता है तो उसकी वैल्यू होगी कि तेरह पॉइंट छः की दो का स्क्वायर चार में गुणा हो जाएगी। ठीक है, तो ये मल्टीप्लाई हम कर लेंगे, तेरह चौके बावन, छः चौके चौबीस, चौवन पॉइंट चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये आंसर आ जाएगा हीलियम की आयनन ऊर्जा का। अगला क्वेश्चन है, सौ वोल्ट पचास हर्ट्ज वाले प्रत्यावर्ती धारा स्रोत से दस ओम का प्रतिरोधक तथा एक बटा दस पाई हेनरी का प्रेरक श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, परिपथ में औसत शक्ति हानि ज्ञात कीजिए। देखो फ्रीक्वेंसी दी है इसने इसकी कितनी, पचास हर्ट्ज, तो संधारित्र का प्रतिघात हो जाएगा एक्सएल बराबर ओमेगा एल, ओमेगा होता है two pi F into L, F पचास, एल एक बटा दस पाई, कट के आंसर आ जाएगा दस ओम। ओके, अब जो टेन फाई होगा यानी धारा और वोल्टता के बीच में कलांतर, वो होता है एक्सएल बटा आर, एक्सएल दस पाई और ये भी आर भी दस पाई कट के वन आ गया, तो फाई कितना हो गया फोर्टी फाइव डिग्री। अब प्रतिबाधा जेड बराबर होगी under root R square plus X L square, दोनों की वैल्यू दस दस है तो ये हो जाएगी दस रूट दो। अब धारा हो जाएगी I R M S बराबर वी आर एम एस बटा दो, ये वी आर एम एस है सौ वोल्ट और अपॉन में जेड है, सॉरी क्या बोलते हैं, V R M S upon Z, दिमाग काम नहीं कर रहा। जेड की वैल्यू क्या है दस रूट दो, तो जीरो से जीरो कट गई, दस अपॉन रूट दो क्या आ जाएगा पाँच रूट दो एम्पेयर की धारा आ गई। अब शक्ति होती है V R M S, I R M S और cos phi. V R M S की वैल्यू सौ वोल्ट है, I R M S पाँच रूट दो एम्पेयर, तो ये हो जाएगा सौ पंजे पाँच सौ वाट। ओके, अब अगला क्वेश्चन है, छप्पन वोल्ट विभवांतर के द्वारा त्वरित इलेक्ट्रॉन का संवेग और दे ब्रोगली तरंग दैर्ध्य है। ये इस पे स्टार लगा है क्योंकि वोल्ट विभवांतर दे के दे ब्रोगली तरंग दैर्ध्य ये शायद कटा हुआ है, लेकिन फिर भी हमने इसको कर लिया। ठीक है, तो देखो हमके पास फॉर्मूला होता है पी यानी संवेग है, पी स्क्वायर बराबर होता है टू एम ई, ई क्या है गतिज ऊर्जा, और ई को हम लिख सकते हैं क्यू इंटू वी, जैसे अल्फा कण प्रोटॉन वाले क्वेश्चन में लिखा था, गतिज ऊर्जा होती है क्यू आवेश गुणा वी वोल्ट विभवांतर। ठीक है, अब इलेक्ट्रॉन है तो दो द्रव्यमान उसका नौ पॉइंट एक गुणा दस की पावर माइनस इकतीस किलोग्राम होता है, और आवेश उसका क्यू एक पॉइंट छः गुणा दस की पावर माइनस उन्नीस होता है कूलाम, और वी छप्पन वोल्ट से त्वरित है। तो ये देखो माइनस इकतीस माइनस उन्नीस बन जाएगी पचास, उसका पी स्क्वायर है, रूट लेंगे तो वो माइनस पच्चीस हो जाएगी, बाकी सब वैल्यूज रूट में आ गई। दो एक्चुअली मैंने कैसे करा, नाइन पॉइंट वन को तो नाइन ही मान लिया, उसका रूट थ्री कर लिया। अब जो ये वन पॉइंट सिक्स है उसको सिक्सटीन बना दिया और फाइव पॉइंट छप्पन को फाइव पॉइंट सिक्स मान लिया, सिक्सटीन का रूट फोर हो गया। अब फाइव पॉइंट सिक्स की मल्टीप्लाई करी टू में तो कितना आ जाएगा, करीब ग्यारह पॉइंट टू आ जाएगा, और चौंतीस का स्क्वायर होता है ग्यारह सौ छप्पन, तो उसको उसका रूट लगभग थ्री पॉइंट फोर मान लिया, बाकी मल्टीप्लाई करके ये आ गया इसका संवेग। ठीक है, ऐसे हम लगभग लगभग में कर सकते हैं, नहीं बहुत ज़्यादा तो नहीं करना गड़बड़, पर इतना उतना चलता है। उसके बाद लैम्डा होती है एच अपॉन पी, ठीक है, दे ब्रोगली तरंग दैर्ध्य एच प्लांक नियतांक पी संवेग, ठीक है, एच को पी से डिवाइड कर दिया, ये इससे इसको डिवाइड करा, इसकी वैल्यू भी फोर्टी पॉइंट एट की लगभग फोर्टी वन ले ली, इसकी सिक्स पॉइंट सिक्स फाइव ले ली लगभग, थोड़ा इसका इसको बढ़ाया तो थोड़ा सा ऊपर भी बढ़ा दिया, मैनेज हो गया, डिवाइड करा तो ये आंसर आ गया लैम्डा का। ठीक है, तो इसमें कुछ नहीं, बस दो फॉर्मूले से थे ये, और मल्टीप्लाई जो है थोड़ी कैलकुलेशन भारी बट कम कैलकुलेशन थी। अगला क्वेश्चन ये है, नाभिक की बंधन ऊर्जा क्या होती है? तो नाभिक को बाहर से जो एनर्जी देनी पड़ेगी उसको न्यूक्लियॉन्स को अलग अलग करने के लिए, वो उसकी बंधन ऊर्जा होती है। और एट ऑक्सीजन सिक्सटीन नाभिक की द्रव्यमान क्षति एवं प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा ज्ञात कीजिए। दिया है ऑक्सीजन का द्रव्यमान, ये यहाँ पे वैल्यू इसने गलत दे दी, यहाँ पे इसने सेवन नाइन दे दिया, जबकि होता है नाइन नाइन, ये फोर नाइन वन ही होता है, मैंने देखा नेट पे से, क्वेश्चन ही गलत हो गया था, तो मल्टीप्लाई बाद में दोबारा सही करें। प्रोटॉन का द्रव्यमान दिया है, न्यूट्रॉन का, और कहा है कि एक एम यू में नौ सौ इकतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होते हैं। अब देखिए एट ऑक्सीजन सिक्सटीन, इसमें आठ प्रोटॉन है, आठ न्यूट्रॉन है। हमने कहा आठ प्रोटॉनों का द्रव्यमान क्या हो जाएगा, एक प्रोटॉन के द्रव्यमान में आठ की गुणा कर ली, हमने कहा आठ न्यूट्रॉनों का द्रव्यमान क्या हो जाएगा, एक न्यूट्रॉन के द्रव्यमान में आठ से गुणा कर ली। हमने क्या सभी न्यूक्लियनों का द्रव्यमान क्या हो जाएगा, तो जो प्रोटोनों का द्रव्यमान आया न्यूट्रॉनों का द्रव्यमान आया उसको जोड़ लिया, इतना आ गया। उसके बाद हमने कहा द्रव्यमान क्षति क्या हो जाएगी, द्रव्यमान क्षति हो जाएगी न्यूक्लियनों के द्रव्यमान में से जो इस नाभिक का द्रव्यमान है वो घटा देंगे, ठीक है। तो पहले तो गलत हो गया था, बाद में हमने घटाया, इसमें से जो भी दे रखा था ये वैल्यू घटाई तो ये आ गई zero point one three two six nine A M. ठीक है, हमने कहा कुल बंधन ऊर्जा क्या हो जाएगी, इस जो द्रव्यमान क्षति है इसकी नौ सौ इकतीस मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट में गुणा कर दी तो ये वैल्यू आ गई एक सौ तेईस पॉइंट पाँच थ्री मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बाद हमने कहा प्रति न्यूक्लियॉन बंधन ऊर्जा, इसमें कितने न्यूक्लियॉन से, सोलह न्यूक्लियॉन से, आठ प्रोटॉन आठ न्यूट्रॉन, तो इस वैल्यू को हमने सोलह से डिवाइड कर दिया तो ये वैल्यू आ गई लगभग seven point seven two million electron volt, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है कि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक तीन बटा दो है तथा जल का अपवर्तनांक चार बटा तीन है। एक द्विउत्तल लेंस के वक्र पृष्ठों की त्रिज्या बीस सेंटीमीटर और तीस सेंटीमीटर, इस लेंस की फोकस दूरी वायु में तथा जल में ज्ञात कीजिए। देखिए लेंस मेकर सूत्र होता है एक बटा एफ बराबर म्यू माइनस वन, एक बटा आर वन माइनस एक बटा are to. वायु में वायु के सापेक्ष इसका अपवर्तनांक कितना है, चार, ओहो तीन बटा दो है, माइनस वन। पहले वाला पृष्ठ बीस सेंटीमीटर, दूसरे वाला माइनस का लिया जाता है उत्तल लेंस में, पहला प्लस का दूसरा माइनस का, ठीक है। तो एक बटा बीस माइनस एक बटा माइनस तीस दोनों जुड़ जाएंगे, ये आ जाएंगे पाँच बटा साठ यानी कट के एक बटा बारह, और तीन बटा दो में से एक जाएगा एक बटा दो बच जाएगा, बारह दूनी चौबीस सेंटीमीटर हमारा उत्तर हो जाएगा। जल में जल के सापेक्ष अपवर्तनांक हो जाएगा तीन बटा दो बटे चार बटा तीन माइनस वन, और ये वैल्यू तो एक बटा बारह आई गई थी, ठीक है, ये ऊपर चला गया, नौ बटे आठ में से एक जाएगा तो एक बटा आठ बचेगा, और ये एक बटा बारह, एक बटा आठ के एक बटा बारह में गुणा करके एक बटा छियानवे यानी फोकस दूरी आ जाएगी छियानवे सेंटीमीटर। आसान है, आसान है भाई, आसान है, बिल्कुल आसान है। लेंस मेकर सूत्र जो है ध्यान रखो और वैल्यू रखते जाओ रखते जाओ, क्वेश्चन होता जाएगा होता जाएगा। अगला क्वेश्चन है स्वप्रेरण गुणांक को परिभाषित कीजिए, तो इसको तो कर लेना थ्योरी वाले पोर्शन में से। अब है पाँच हेनरी के एक प्रेरक में जीरो पॉइंट एक सेकंड में धारा बारह एम्पियर से बदलकर सात एम्पियर हो जाती है, प्रेरक में कितना विद्युत वाहक बल प्रेरित होगा। तो देखो ये फॉर्मूला होता है एल बराबर माइनस ई बटा D I by D T, ये प्रेरित विद्युत वाहक बल धारा परिवर्तन, या फिर प्रेरित विद्युत वाहक बल बराबर minus L D I by D T. अब ये कितना पाँच हेनरी का था, धारा जो है सात हो गई कितने से बारह से, तो बाद वाली में से पहले वाली घटा देंगे, धारा में परिवर्तन आ गया, और नीचे कितने समय में हुई जीरो पॉइंट वन में, तो माइनस पाँच ही हो जाएगा, माइनस पाँच ही ऊपर हो गया पच्चीस और नीचे जीरो पॉइंट वन, उससे डिवाइड करा तो ढाई सौ वोल्ट हमारा आंसर हो गया, ठीक है, मतलब ढाई सौ वोल्ट प्रेरित विद्युत वाहक बल।
अगला क्वेश्चन है, एक तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल इतना है, तार के मुक्त इलेक्ट्रॉनों का घनत्व इतना है, तार में इतनी एम्पियर धारा बह रही है, तो तार में धारा घनत्व और अनुगमन वेग बताओ क्या होगा। तो देखो धारा घनत्व का फॉर्मूला होता है आई बटा यानी धारा को अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल से भाग कर दो, इसकी वैल्यू तीन पॉइंट दो थी, इसकी दस की पावर माइनस सात, ये ऊपर चली गई, धारा घनत्व आ गया तीन पॉइंट दो गुणा दस की पावर सात एम्पियर पर मीटर स्क्वायर। कितना आसान था। अब धारा घनत्व का फॉर्मूला ये भी होता है एन ई वी डी, ठीक है, एन ई वी डी। तो यहाँ से वी डी का मान क्या हो जाएगा, J upon N E. J की वैल्यू ये आ गई, ठीक है, एन जो है ये दे ही रखा है दो गुणा दस की पावर अट्ठाईस, और ई माने इलेक्ट्रॉन का आवेश ये रहा। ओके, अब वन पॉइंट सिक्स टू या थ्री पॉइंट टू कट गया उससे, और जो है ये उन्नीस ऊपर चला जाएगा, छब्बीस, छब्बीस ऊपर नीचे अट्ठाईस, तो अट्ठाईस ऊपर जाएगा माइनस छब्बीस प्लस का अट्ठाईस माइनस का, तो माइनस के दो, टेन की पावर माइनस दो बच जाएगा मीटर पर सेकेंड। दोबारा देख लो। अब देखो, एक खगोलीय दूरदर्शी के अभिदर्शक की फोकस दूरी एक से एक मीटर है। जब अंतिम प्रतिबिंब स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है तब लेंसों के बीच की दूरी 1.05 मीटर होती है। नेत्रिका की फोकस दूरी व दूरदर्शी की आवर्धन क्षमता ज्ञात कीजिए। देखो, जब प्रतिबिंब जो है स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी पर बनता है तो लेंसों के बीच की दूरी होती है एफ एफ ओ मतलब अभिदर्शक की फोकस दूरी प्लस यू ई मतलब नेत्रिका के लिए वस्तु की दूरी। अगर अनंत पे बनता अंतिम प्रतिबिंब तो वही हो जाती है F O plus F E हो जाता, यू ई की वैल्यू क्या हो जाती, एफ ई हो जाती, क्योंकि जब नेत्रिका के लिए वस्तु को हम उसकी फोकस दूरी पे रखेंगे, यू ई को एफ ई कर देंगे, तभी तो अंतिम प्रतिबिंब अनंत पे बनेगा। या तो फिलहाल ये तो एक मीटर थी हमारे पास, तो यू ई क्या आ जाएगी, एक मीटर घटा देंगे इसमें से, तो zero point zero five metre बचेगा, यानी कि पाँच सेंटीमीटर। अब अंतिम प्रतिबिंब ये बना रहा है डी पे, यानी स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी यानी पच्चीस सेंटीमीटर। तो अब नेत्रिका में हम जो है ये लेंस सूत्र लगा देंगे, एक बटा एफ ई बराबर एक बटा वी माइनस एक बटा यू. ठीक है, इसकी वैल्यू माइनस पच्चीस है, इसकी माइनस पाँच है, ये वैल्यूज रखेंगे हम, माइनस एक बटा पच्चीस प्लस एक बटा पाँच, एल सी एम पच्चीस आ जाएगा, यहाँ माइनस एक, पाँच पंजे पच्चीस, यहाँ पाँच में चार बटा पच्चीस, यानी फोकस दूरी कितनी आ गई, पच्चीस बटा चार, यानी छः पॉइंट दो पाँच सेंटीमीटर, है नी। कुछ ज़्यादा ही स्पीड चल रहा है क्या, कई लोग तो शायद zero point seven five X पे ना देख रहे हो। <laughs> देखो आसान है भाई, लेंस सूत्र लगाना है देखो, और अब लेंस सूत्र में और क्या ही बताऊँ, ये फॉर्मूला है, ये वैल्यूज रखी, ठीक है, बारहवीं में आ गए हो, पेपर देने वाले हो, तो यार थोड़ा तुरंत की तुरंत अब प्रैक्टिस भी बहुत तेज होनी चाहिए तुम लोगों की, है नहीं।
तो ये आ गई इसकी फोकस दूरी, नेत्रिका की फोकस दूरी, ठीक है। अब इसकी आवर्धन क्षमता निकालनी है, आवर्धन क्षमता का फॉर्मूला लिखा एफ नोट बटा F E one plus D F one F E, इसकी वैल्यू सौ है, सौ सेंटीमीटर, क्योंकि एक मीटर दी थी ना, एक मीटर को हम क्या बोल सकते हैं, सौ सेंटीमीटर बोल सकते हैं। एफ ई क्या है, छः पॉइंट दो पाँच है, उसको पच्चीस बटा चार लिख सकता हूँ मैं, तो चार ऊपर चले गया, ठीक है, पच्चीस बटा चार लिखते हैं ना तो चार ऊपर चले गया, ठीक है, पच्चीस से सौ कट के चार आ गया, चार चौक सोलह हो गया बाहर। अब वन प्लस डी कितना था, डी पच्चीस सेंटीमीटर होता है, और एफ ई कितना है छः पॉइंट दो पाँच, उसको फिर से पच्चीस बटा चार करा, चार ऊपर चला गया, पच्चीस से पच्चीस कट गया, चार ही हो गया, तो चार एक पाँच, और यहाँ बन गया चार चौक सोलह, तो सोलह पंजे कितना आ गया, अस्सी आ गया, ठीक है। और इस फॉर्मूले में डायरेक्ट वैल्यूज लिख देते हैं चिन्ह विन की परवाह करे बिना, ठीक है। तो वही हमने करा, और अस्सी माइनस अस्सी क्या हो गया, हमारी आवर्धन क्षमता आ गई। अब देखो ये क्वेश्चन है, दो बहुत बड़े व सीधे तारों के बीच की दूरी दस सेंटीमीटर है, इनमें से एक तार में पाँच एम्पियर तथा दूसरे तार में डेढ़ एम्पियर की धारा बह रही है। दिखाई गए चित्र अनुसार बिंदु पी पर चुंबकीय क्षेत्र का परिमाण एवं दिशा ज्ञात करिए। देखो जो प्लस का तार है, अगर इसकी दिशा में अंगूठा करोगे आप, ठीक है, और फिर अपनी फिंगर्स कर्ल करना, तो इसकी वजह से क्या आ जाएगा, चुंबकीय क्षेत्र पेज के नीचे की ओर जाएगा, मतलब अंदर की ओर, ठीक है। और इस वाले में अंगूठा करोगे तो अब अंगुलियों को कर्ल करते हुए पी की साइड लाओगे तो इसमें उंगलियां ऊपर की ओर आएगी, ठीक है, मतलब इसका चुंबकीय क्षेत्र ऊपर की ओर, मतलब दोनों की वजह से चुंबकीय क्षेत्र क्या है, विपरीत दिशा में, ठीक है, मतलब घटेगा, ठीक है, वैल्यू घटेगी एक दूसरे में से। देखिए अगर इससे लिखे तो कैसा दिखाई देता है, देखो चुंबकीय क्षेत्र, अरे बहुत ही खतरनाक, बी बराबर होता है, कुछ दिख भी रहा है क्या, म्यू नोट आई बटा टू पाई आर, बदल ही लेते हैं इसको, ओके जी, ये होता है। तो पहले वाले तार के लिए क्या है, देखो म्यू नोट बटा टू पाई, इसकी वैल्यू तो कितनी हो जाती है, दो गुणा दस की पावर माइनस सात हो जाती है। किसकी value, mu naught upon mu naught upon I बटा टू पाई आर, ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर। तो mu naught upon two pi इसकी वैल्यू की क्या हो जाती है, दो गुणा दस की पावर माइनस सात। धारा है इसमें पाँच एम्पियर की, और दूरी क्या है इसकी, दूरी है इसकी चार सेंटीमीटर, तो लिख सकता हूँ मैं चार गुणा दस की पावर माइनस के दो मीटर में बदल के, तो इससे कट जाएगा, तो चार कटेगा, दो आ गया, तो ये आ जाएगा, ठीक है, माइनस टू ऊपर चला जाएगा, तो ये आ गया पाँच बटा दो गुणा दस की पावर माइनस सात प्लस टू हो जाएगा, ये माइनस के पाँच टेस्ला, ठीक है। ये इसको बी वन बोल देते हैं, इसको I one, इसको आर वन पहले वाले के। अब दूसरे वाले के लिए बी टू, ठीक है, और इसकी दिशा क्या है, इसकी दिशा है पृष्ठ में अंदर की ओर है, नहीं अंदर मतलब अंदर घुस रहा है पेज में, ठीक है, मतलब ये दिशा है इसकी। ओके, अब बी टू क्या है, बी टू है म्यू नोट बटे टू पाई और आई टू बटे are to, ये हो जाएगा। तो इसकी वैल्यू तो वही दो गुणा दस की पावर माइनस के साथ, ये है डेढ़ एम्पियर यहाँ पे, ठीक है। और दूरी कितनी बचेगी इसकी, देखो देख ही लो, ये चार सेंटीमीटर है, टोटल दस है, तो ये बच जाएगी छः सेंटीमीटर, ठीक है। तो छः है तो इसको लिखेंगे छः गुणा दस की पावर माइनस के दो। देखो पंद्रह चौका साठ होता है, तो इससे इसको डिवाइड करेंगे चार आएगा, दो से चार को डिवाइड करेंगे तो दो आएगा, ठीक है। तो ये ऊपर चला जाएगा, ये हो जाएगा एक बटा दो गुणा दस की पावर माइनस के पाँच टेस्ला, ठीक है। अब ये कहाँ की ओर है, ये बाहर की ओर है, पृष्ठ के बाहर की ओर। अब जो है ये वैल्यू बड़ी है, ये वैल्यू छोटी है, कुल चुंबकीय क्षेत्र क्या हो जाएगा, ठीक है। कुल, वैसे देखो ये सुंदर बहुत लग रहा है, कुल चुंबकीय क्षेत्र बी बराबर हो जाएगा B one minus B two, ठीक है, यानी कि पाँच बटा दो गुणा दस की पावर माइनस के पाँच टेस्ला में से घट जाएगा एक बटा दो गुणा दस की पावर माइनस के पाँच टेस्ला। तो पाँच बटा दो में से एक बटा दो घटाएंगे क्या आएगा, ढाई में से आधा घटाए तो दो आ जाएगा उत्तर, यानी दो गुणा दस की पावर माइनस के पाँच टेस्ला। ज़्यादा बड़ी वैल्यू थी कि किधर होगा, पृष्ठ के अंदर की ओर, पृष्ठ में अंदर की ओर, ये आंसर हमारा आ जाएगा, ठीक है जी। तो क्या करा, बी वन लिखा, बी टू लिखा, और दोनों की दिशा अलग थी तो बी वन में से बी टू घटा के चुंबकीय क्षेत्र हम ले आए। अब देखो एक क्वेश्चन है कि एक धारामापी का प्रतिरोध पाँच ओम है और यह अधिकतम डेढ़ एम्पियर की धारा माप सकता है। इस यंत्र को छः एम्पियर की धारा मापने वाले अमीटर में बदल कैसे बदला जा सकता है, ठीक है। इस अमीटर का प्रतिरोध भी ज्ञात कीजिए। तो कैसे बदलेंगे, इस गैल्वेनोमीटर के साथ में, इस धारामापी के साथ में इसके समांतर क्रम में एक क्या लगा देंगे हम, तार लगा देंगे शंट किस कुछ प्रतिरोध का, ठीक है, समांतर क्रम में, जैसे मतलब एक गैल्वेनोमीटर है, ठीक है, इसके साथ समांतर क्रम में एक शंट जोड़ देंगे, ठीक है। अब ये बन गया मेरा अमीटर, ठीक है, ये पूरा सिस्टम बन गया अमीटर। और हमारे पास होता है वैल्यू कि गैल्वेनोमीटर में जो धारा है इनटू गैल्वेनोमीटर का जो प्रतिरोध है वो बराबर होगा एमीटर की जो धारा मापेगा मीटर गुणा जो एमीटर का प्रतिरोध होगा, ठीक है। तो आई जी की वैल्यू क्या है, ये नापता था डेढ़ एम्पियर की, इसका प्रतिरोध था पाँच ओम। ये नापता है छः एम्पियर की, इसका प्रतिरोध बताना है। तो पंद्रह चौका साठ वही चार आ जाएगा, चार डिवाइड में पाँच बटा चार बराबर आर है, मतलब इसका प्रतिरोध आ जाएगा, जो एमीटर का प्रतिरोध है पाँच बटा चार ओम। अगर पूछ ले जो ये तार जोड़ा हमने, इसका प्रतिरोध कितना होगा, इसको मान लिया आर है, आर बोलते हैं, तो हमें पता है आर ए जो एमीटर का प्रतिरोध आया है वो इन दोनों को समांतर क्रम में जुड़ के आया है, ठीक है। गैल्वेनोमीटर का प्रतिरोध कितना था, पाँच ओम था, एक बटा पाँच, इसके साथ में कुछ जोड़ा है हमने आर को, ठीक है, एक बटा आर ए, इसकी वैल्यू की भी कितनी आई है हमारी, देखो आर ए की वैल्यू चार बटा पाँच बटा चार है, तो एक बटा आर ए क्या हो जाएगा चार बटा पाँच, इसमें से एक बटा पाँच घट जाएगा बराबर एक बटा आर, तो कितना आ जाएगा तीन बटा पाँच बराबर एक बटा आर, आर बराबर पाँच बटा तीन ओम। मतलब पाँच बटा तीन ओम के प्रतिरोध को हम जो है धारामापी के समांतर क्रम में जोड़ देंगे तो वो उस एमीटर में बन जाएगा जो कि छः एम्पियर तक करंट माप सकता है, और इस एमीटर का प्रतिरोध होगा पाँच बटा चार ओम, ठीक है। तो सारे क्वेश्चन निमट गए इस सेट के भी numericals. हमें दीजिए आज्ञा, बोलिए जय सिया राम।